दोस्तों, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, अगर आप महादेव को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव जरूर लिखें। भगवान शिव अपने भक्तों के व्रत और पूजा पाठ से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। अपने भक्त से महादेव साक्षात मिलने ना आकर उन्हें स्वप्न में दर्शन देते हैं या उन्हें कुछ संकेत देकर अपनी मौजूदगी का एहसास कराते हैं। संकेतों के माध्यम से भगवान शिव अपने भक्तों से यह कहना चाहते हैं कि अब उनके जीवन से दुखों का अंत होगा, धन से जुड़ी समस्या अब समाप्त हो जाएगी, अब उनके जीवन का आर्थिक संकट दूर होने वाला है। भगवान शिव सपनों या संकेतों से भक्तों को अपने होने का आभास कराते हैं। संकेत के माध्यम से भोलेनाथ बताते हैं कि वह अपने भक्तों पर अत्यंत प्रसन्न है, इसलिए इन संकेतों को अति शुभ मानना चाहिए। यदि आप सपने में किसी देवी देवता को देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आप अपनी सभी परेशानियों से निजात पाने वाले हैं। सपने में कई बार ऐसी चीजें दिखाई देती हैं जो हमें भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं का संकेत देती है। यदि आपको सपने में भगवान शिव से जुड़ी चीज दिखाई दे रही है तो इसका सीधा अर्थ है कि महादेव का आशीर्वाद आपके ऊपर है। इंसान के साथ होने वाले शुभ और अशुभ संकेतों को भगवान सपने के माध्यम से बताते हैं। यदि बुरे दिन कटने वाले हैं तब भी आपको संकेत मिलते हैं और यदि कोई संकट आने वाला है तब भी भोलेनाथ आपको संकेत देते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि सपने में भगवान शिव से जुड़ी चीज देखना इसका क्या अर्थ होता है। आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़ के विनती है, अगर आप महादेव को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट में हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तुभ्यं जरूर लिखे, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए। पहला संकेत होता है सपने में शिवलिंग देखना। अगर सावन के महीने में या किसी सोमवार के दिन आपको सपने में शिवलिंग के दर्शन होते हैं तो समझ जाइए भोलेनाथ आपसे बेहद प्रसन्न है। यदि आपको सपने में सफेद शिवलिंग दिखाई देता है तो यह अति शुभ माना जाता है। सफेद रंग शांति व आध्यात्मिकता का प्रतीक होता है। इस सपने का अर्थ है कि हमारी आर्थिक उन्नति के साथ साथ हमारी आध्यात्मिक उन्नति भी होने वाली है। भोलेनाथ हम पर प्रसन्न है, हमें कार यमें सिद्धि मिलने वाली है। यह सपना हमें बताता है कि हमारे द्वारा किया गया पूजा पाठ महादेव तक पहुंच रहा है। सपने में शिवलिंग का दिखना परेशानियों के अंत का संकेत होता है। यदि आपको भी सपने में शिवलिंग दिखाई दे तो आपको अपने पूजा पाठ के साथ साथ मंत्र जाप भी करना चाहिए, क्योंकि सपने में शिवलिंग को देखना मंत्र सिद्धि का भी संकेत माना जाता है। जब भी आपको सपने में शिवलिंग दिखाई दे तो आप नियमित शिवलिंग को स्नान कराना शुरू कर दें। दूसरा प्रमुख संकेत है सपने में भस्म देखना। मित्रों, सपने में भस्म देखना भी एक शुभ संकेत माना गया है। भस्म भगवान शिव के द्वारा शरीर पर धारण की जाती है। यह कोई साधारण राख नहीं है, यह बहुत कल्याणकारी भस्म होती है। अगर आपको सपने में भगवान शिव की भस्म दिखाई दे तो इसका अर्थ है कि महादेव आपको पूजा पाठ और धर्म कर चरणों में अर्पित कर दें। भगवान शिव की भस्म सपने में देखने का अर्थ है कि महादेव आपसे अत्यंत प्रसन्न है, वह आपको अपना रूप और अपनी सिद्धियां प्रदान करना चाहते हैं। यह स्वप्न लाखों व्यक्तियों में से किसी एक व्यक्ति को ही आता है। तीसरा संकेत है सपने में नाग नागिन का जोड़ा देखना। सपने में सांप या नाग नागिन का जोड़ा देखना कोई सामान्य बात नहीं है, लेकिन जिस व्यक्ति को नाग या नागिन सावन के महीने में नजर आते हैं वह व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होता है। नाग नागिन का जोड़ा प्रेम और समर्पण का प्रतीक है। अगर आपको यह सावन के महीने में या सोमवार के दिन दिखाई देता है तो समझ जाइए कि आपका वैवाहिक जीवन काफी खुशनुमा होने वाला है। आपकी विवाह की समस्या जल्दी ही दूर होने वाली है। सपने में नाग नागिन को देखने का यह अर्थ भी होता है कि आपको धन लाभ होने वाला है। चौथा प्रमुख संकेत है कि सावन के महीने में मेंढक या मछली को देखना। सावन के महीने में यदि आपको ऐसा सपना आए जिसमें मेंढक बोल रहा हो और मछलियां तैर रही हो तो इसे बेहद शुभ स्वप्न माना जाता है। यह स्वप्न दर्शाता है कि आपका जीवन पूरी तरह सुधरने जा रहा है, आपकी किस्मत पूरी तरह चमकने जा रही है। मेंढक का बोलना शुद्धता और मछलियों का तैरता हुआ दिखना धन आगमन की निशानी है। पांचवा संकेत है सपने में शिव जी को तांडव करते हुए देखना। यह सपना आपके लिए शुभ नहीं है, यह सपना आपके लिए अशुभ का प्रतीक है। अगर सपने में यह दिखे तो समझ जाइए आपके ऊपर कोई मुसीबत आने वाली है। यह मुसीबत शत्रु या वाद विवाद से संबंधित हो सकती है या फिर आपने कोई ऐसा कार्य किया है जिसके कारण महादेव आपसे क्रोधित हैं। इसलिए जब आपको यह सपना आए तब आप मंदिर जाकर भगवान शिव की पूजा करें और शिव चालीसा का पाठ करके उनसे संकट निवारण हेतु प्रार्थना करें। छठा प्रमुख संकेत है सपने में प्रभु श्री राम या हनुमान जी को देखना। जब महादेव अपने भक्त से अति प्रसन्न होते हैं तब भक्तों को यह सपना आता है। इसका अर्थ है कि महादेव ने आपकी पूजा को स्वीकार कर लिया है, अब वह आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। सातवां प्रमुख संकेत है सपने में शिव मंदिर देखना। यदि आपको भी सपने में शिव मंदिर दिखाई देता है तो आप खुद को तैयार कर लीजिए एक सच्चा शिव भक्त बनने के लिए। जिस दिन आपको यह सपना दिखाई दे उसी दिन से आप शिवलिंग को नियमित स्नान कराना शुरू कर दीजिए, उनकी नियमित सेवा शुरू कर दीजिए। आठवां संकेत है सपने में अपने पूर्वज या सफेद वस्त्र धारण किए हुए व्यक्ति को देखना। जब आप भगवान शिव की सेवा शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपके पी आपसे प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद देने आते हैं। नौवां संकेत है सपने में बैल देखना। बैल यानी नंदी को महादेव का प्रिय भक्त माना गया है। लोक कथा के अनुसार नंदी भक्तों की मनोकामना को महादेव तक पहुंचाते हैं। यदि आपको भी नंदी दिखाई दे तो समझ जाइए कि आपकी कोई मनोकामना पूरी होने वाली है। जिस दिन आपको यह सपना आए उस दिन आपको किसी बैल की सेवा अवश्य करनी चाहिए। दसवां संकेत है सपने में शेर देखना। माता पार्वती का प्रिय वाहन शेर है, तो जब महादेव आपसे प्रसन्न होते हैं तब माता पार्वती भी आपको स्वप्न के माध्यम से संकेत देती है। ग्यारहवां संकेत है सपने में भैरव या भूत प्रेत देखना। कभी-कभी महादेव के दूत भक्त की परीक्षा लेने के लिए भूत प्रेत के सपने दिखाकर उसे डराने का प्रयास करते हैं, पर आपको घबराना नहीं है क्योंकि महादेव के माध्यम से दिखाई देते हैं। अगर आपको इससे हटकर कोई संकेत मिला है तो कमेंट के माध्यम से हमें पूछ सकते हैं। तो मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट में हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखे, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए।